मॉर्निंग एवरीवन, studyiq के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Chandan Sharma और ये है the Indian Express की सीरीज, जहां पर हम डेली बेसिस पे न्यूज़पेपर्स में आए कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, आप सभी को दुर्गाष्टमी, चैत्र दुर्गाष्टमी की ढेर सारी शुभकामनाएं। उम्मीद करता हूं कि आपके आने वाले वर्ष के ऊपर माँ दुर्गा की कृपा दृष्टि बनी रहे और आपको अपनी तैयारी को सही दिशा में आगे बढ़ाने में पूरा समर्थन मिले, ताकि आप जितनी जल्दी हो सके अपने लक्ष्य तक जरूर पहुंचें। हैविंग सेड that, कल के सेशन के बारे में मैं आप सभी से थोड़ी सी माफ़ी चाहूँगा क्योंकि किसी तकनीकी इशू की वजह से, हालांकि अपने एंड पे यहाँ पर मैंने तो पूरा का पूरा लाइव स्ट्रीम कंप्लीट कर लिया था, but due to certain glitch in YouTube हुआ ये कि आप तक जो स्ट्रीम पहुंची थी वो थोड़ा बीच में कट हो गई। ठीक है, तो कल हमने एक कॉम्प्रिहेंशन को डिस्कस किया था, उसी की डिस्कशन से यहाँ पर आगे एक बार आ, बात करते हैं और उसके बाद मेन आर्टिकल्स को डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो कल के कॉम्प्रिहेंशन को जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा वो अब देख लें, क्योंकि सी सेट आपके यूपीएससी की प्रिपरेशन में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और काफ़ी ज़रूरी होता है कि आप सी सेट को प्रॉपरली फॉलो करें ताकि मैक्सिमम स्कोर आप सी सेट में भी अटेन कर सके। ठीक है, you can not take C SAT lightly, right. और कॉम्प्रिहेंशन आपको पता है कि वहां पर सबसे ज़्यादा एडवांटेज यही रहती है कि जहां आपके सामने एक पैसेज दिया हुआ है उसका आंसर भी वही है और क्वेश्चन भी वही है। सो, जिसका कॉम्प्रिहेंशन में ग्रिप स्ट्रांग होती है, सी सेट में डिस्क्वालिफिकेशन का इशू वो ज़्यादातर फेस नहीं करता। ठीक है, तो ये कॉम्प्रिहेंशन कह रहा था कि क्लाइमेट चेंज के कॉन्टेक्स्ट में पॉपुलर ओपिनियन यानी कि लोगों का ओपिनियन किन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, ये इसने सवाल से इस कॉम्प्रिहेंशन पैसेज की शुरुआत की थी और आगे एक्सप्लेनेशन में इसमें कहा गया है कि recent failure to mobilise popular opinion in favour of mitigation of green house gases, यानी कि हम कहीं ना कहीं विफल रहे हैं लोगों का एक ओपिनियन, लोगों की एक विचारधारा जनरेट करने में against green house gas emission, और इस विफलता का जो पूरा का पूरा एक तरीके से बोझ है ये किसके ऊपर लादा गया है? Unseasonably cool local weather conditions and unhealthy state of economy. दो चीजों के ऊपर इस विफलता का बोझ लादा गया है। पहली चीज है कि कुछ लोकल जगहों पर जो वार्मिंग है वो बहुत ज्यादा नहीं है, in fact local cooling conditions हमें देखने को मिल रही है, और इसी के साथ साथ हमारी अर्थव्यवस्था भी बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। वहां पर भी लोग क्या कहते हैं कि हमें ग्रीन हाउस गैस एमिशंस पर रोक टोक ना की जाए, आर्थिक ग्रोथ ज्यादा जरूरी है। ठीक है, ये लोगों की बेसिकली सोच है एंड यहाँ पर कहीं ना कहीं पॉलिसी का, पॉलिसी की विफलता के बारे में पता लगता है, ये पैसेज में कहा गया है। On examining the effects of both annual temperature variations and economic growth rates on people's attitude regarding the mitigation of greenhouse gas emissions, it is found that although state of economy has a significant effect on people's attitude, यानी कि अगर हम थोड़ा गहरा विश्लेषण करें, गहरा आंकलन करें कि क्लाइमेट चेंज को लेकर लोगों की जो सोच है वो किन चीजों पर, किन मुद्दों पर निर्भर करती है, तो उसमें आर्थिक स्थिति के ऊपर लोगों का ज्यादा ध्यान रहता है। ठीक है, द इकोनॉमिक इफेक्ट जो है उसके ऊपर रिलेटिवली ज्यादा ध्यान रहता है।
Rather than mitigation of greenhouse gases emission, या रादर देन बेसिकली जो टेम्परेचर वेरिएशन है कि टेम्परेचर की वेरिएशन हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, तब भी लोग ग्रीन हाउस गैस एमिशन की मिटिगेशन में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी नहीं दिखाएंगे अगर उनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि अगर सरकार कोई पॉलिसी, कोई नीति बनाती है जिसमें इन प्रदूषण करने वाली गैसेस की रेगुलेशन की बात की जाती है, राइट, तो उसमें क्या है कि बेसिकली जो पेसिमिज्म होता है, अगर आर्थिक स्थिति खराब है तो जो नेगेटिविटी होती है कि नहीं सरकार ठीक नहीं कर रही, सरकार बहुत ज़्यादा रोक टोक लगा रही है, वो नेगेटिविटी खराब आर्थिक स्थिति में बढ़ जाती है और ठीक आर्थिक स्थिति में क्या होता है, कम रहती है, राइट। ये बेसिकली पैसेज में यहाँ पर कहा गया। इसके बेसिस पे एक लॉजिकल इन्फ्रेंस हमने देखना था। दो आपको स्टेटमेंट्स दे रखी हैं। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि mobilisation of public opinion failed despite, I hope आपको दिख रहा है सब, ठीक है। पैसेज यहाँ पर क्या कह रहा है, mobilisation of public opinion failed despite people being well informed regarding mitigation of greenhouse gases, ठीक है। पीपल बीइंग वेल इन्फॉर्म्ड के बारे में यहाँ पर कुछ बात नहीं की गई, ठीक है। पहला मुद्दा जो है वहां पर ये हमें पैसेज में नहीं नजर आता, ठीक है, कि लोगों को वेल इन्फॉर्म किया गया था या नहीं किया गया था, इसके ऊपर कहीं बात ही नहीं हो रखी, राइट। सो ये स्टेटमेंट जो है ये हमारे आंसर में नहीं आएगी, this is an incorrect statement. Second statement कह रही है that policy regarding mitigation of greenhouse gases will be more effective when a society grows economically, ठीक है, कि पॉलिसी बनाएंगे तो अगर सोसाइटी की ग्रोथ अच्छी है तो उसकी एक्सेप्टेंस बेसिकली ज्यादा होगी, it will be implemented more effectively. Passage यही कह रहा है, ठीक है। पैसेज में हमने देखा भी कि यहाँ कहा जा रहा है कि अगर आर्थिक स्थिति सही ना हो तो सरकार अगर नीति बनाएगी लोगों की दिलचस्पी ही नहीं होगी उसे फॉलो करने में, क्योंकि रोटी पानी की ज्यादा उनको चिंता रहेगी रादर देन एनवायरनमेंट, ठीक है। शॉर्ट रन में लोग नहीं समझ पाएंगे, यही पैसेज में कहा जा रहा है। तो यहाँ पर इस कॉन्टेक्स्ट में सेकंड स्टेटमेंट ट्रू हो जाती है और आंसर बी है, ठीक है। कल ये मैंने बताया था बट समहाउ वो स्ट्रीमिंग में कुछ इशू आने की वजह से उतना पार्ट हमारी वीडियो का कट हो गया था, ठीक है। तो आज यहाँ पर इसकी डिस्कशन से ही I thought कि स्टार्ट करें। अब जो मैं आपके साथ मुद्दा डिस्कस करने जा रहा हूं दोस्तों, this is very important, hundred percent इसमें से क्वेश्चन आने वाला है प्रीलिम्स 2024 में, 100%, ठीक है। तो ये बेसिकली जो मुद्दा मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं ये अखबार से ऐसा सच नहीं है, लेकिन आप जानते हैं कि इंडियन एक्सप्रेस और बहुत सारे media houses, even the Hindu या लाइव मिंट की भी बात करें तो प्रिंट एडिशन के साथ साथ ये लोग अपनी वेबसाइट्स भी मेंटेन करते हैं और वेबसाइट्स पर भी कुछ चुनिंदा आर्टिकल्स को हमें रेफर करना पड़ता है whether और not they get printed in the print edition, ठीक है। तो हमें करना तो पड़ेगा, राइट। तो अभी रिसेंटली एक मुद्दा हमें सामने देखने को मिल रहा है कि रियल एस्टेट रेगुलेशन अथॉरिटी, ठीक है, रेरा से रिलेटेड एक एक्ट है, इसकी फंक्शनिंग को लेकर सरकार ने निर्णय लिया है कि इसको रिव्यू किया जाएगा, राइट, एंड इसके ऊपर जो भी फेरबदल करने की जरूरत है उसे इंप्लीमेंट या लागू भी किया जाएगा, ठीक है।
तो ये जो मुद्दा है ये वेबसाइट पर मिल रहा है जनरल स्टडीज वन के साथ, जनरल स्टडीज टू के साथ और जीएस थ्री के साथ इसका संबंध बनता है, ठीक है। जीएस वन में आप जानते हैं कि सोशल इश्यूज के अंदर issues arising out of urban population या अर्बन एरिया से रिलेटेड जो इश्यूज हैं वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो वहां इसकी रेलिवेंस बनती है। जीएस टू में क्योंकि रेगुलेटरी अथॉरिटी के साथ इसका संबंध बनता है तो गवर्नेंस के साथ भी एक क्रूशल लिंकेज हम यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। एंड जीएस थ्री में हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के कॉन्टेक्स्ट में इस टॉपिक को कवर करना काफी ज्यादा जरूरी है। तो सबसे पहले तो देखो रेरा है क्या, ठीक है। RERA real estate regulatory authority basically एक बॉडी है जो कि कैसे एस्टैब्लिश हुई थी through an act of parliament, ठीक है। एक एक्ट पास किया था 2016 में हमारे भारत की पार्लियामेंट ने, that is called RERA act, और that makes RERA a statutory body. और इसके ऊपर ओवरऑल कंट्रोल जो रहता है वो रहता है ministry of housing and urban affairs का। ये सबसे बेसिक एलिमेंट्री बात है जो रेरा के बारे में आपको पता होनी चाहिए, और स्ट्रेट फॉरवर्ड सबसे इजी स्टेटमेंट अगर यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछेगी तो इसी स्टेटमेंट के बेसिस पे पूछा जा सकता है, ठीक है, और you can answer it very easily, ठीक है। अब यही मिनिस्ट्री क्या है, रिव्यू कर रही है, ठीक है, किसको, real estate regulation and development act, that is called RERA act, इसे रिव्यू कर रही है। तो इसके अब कुछ पहलुओं को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो देखो ये जो एक्ट है, इस एक्ट को लाया क्यों गया, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है। तो बेसिकली ये एक्ट प्रमोट करने की कोशिश करता है इन तीन चीजों को, ठीक है। ये तीन चीजें क्या है, ट्रांसपेरेंसी, ठीक है, you can see transparency, accountability and efficiency, ठीक है। ये तीन चीजें प्रमोट हो रही हैं यहाँ पे, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी और efficiency in real estate sector. हम सभी जानते हैं, आपने अपने आसपास भी कुछ किस्से ऐसे सुन रखे होंगे जहां पर कुछ बिल्डर्स, ठीक है, शर्मा जी नमकीन मूवी आपने जरूर देखी होगी। शर्मा जी नमकीन मूवी में आपने देखा होगा कि एक बिल्डर था, ठीक है, उस बिल्डर ने शर्मा जी के बेटे से काफी सारे पैसे ले रखे थे एक फ्लैट के लिए, ठीक है, और शर्मा जी का अपना जो घर था ओल्ड दिल्ली में, वो उसको सेल करके उस फ्लैट में शिफ्ट होने की बात सोच रहे थे, लेकिन पता लगा कि उस लड़के का वो पैसा डूब गया, ठीक है। तो डेवलपर्स कई बार क्या करते थे कि एक प्रोजेक्ट को डेवलप करना शुरू करते थे जहां पर वो कई सारे बायर्स को ल्योर कर लेते थे, उनको अपनी तरफ आकर्षित करके उनसे काफी सारे पैसे ले लेते थे। किसी ना किसी अड़चन की वजह से या डेवलपर के वेस्टेड इंटरेस्ट या अल्टीरियर मोटिव्स की वजह से वो प्रोजेक्ट बहुत बार ऐसा होता था कि बीच में ही बनकर छोड़ दिया, डेवलपर भाग गया और लोगों का सारा पैसा खत्म। अब ऐसी चीजों की जब इंसिडेंट्स बहुत ज्यादा बढ़ना शुरू हो गए, राइट, और आप जब आप सब समझते हैं कि भारत में एक घर बनाना हर आम आदमी का एक उद्देश्य रहता है जीवन का और एक सपना भी रहता है, राइट, और जिंदगी की ज्यादातर सत्तर प्रतिशत तक की सेविंग्स हमारी एक घर निर्माण में, गृह निर्माण में लग जाती है। तो उस सिचुएशन में इस सेक्टर को रेगुलेट करना और ऐसे डेवलपर्स के ऊपर अपना शिकंजा कस के रखना बहुत ज्यादा जरूरी था। तो इसी वजह से सरकार ने होम बायर्स के और इवन रियल एस्टेट इंडस्ट्री के दूसरे स्टेक होल्डर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए इस एक्ट को लागू किया, ठीक है।
रियल एस्टेट सेक्टर की अगर इंपॉर्टेंस समझनी है या आपको मेंस में कभी सवाल आ जाए कि इस सेक्टर की इंपॉर्टेंस बताइए और क्या रेरा एक्ट आपको जस्टिफाइड लगता है, तो उसमें आप कुछ फॉर्डर मटेरियल यूज कर सकते हैं। जब भी क्वेश्चन में आपको किसी भी अपनी आर्ग्यूमेंट को सब्सटैंशिएट करना है या उसको वजन देना है तो एक आंकड़ा लिख दोगे साथ में तो आपके आंसर की वैल्यू बढ़ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, ये मैं ऑफिशियल रिकॉर्ड्स के हिसाब से जो कि पीआईबी से मैंने निकाले हैं, राइट, यहाँ पर बताया गया कि 77% of the total assets of average Indian, एक आम आदमी के 77, मैंने 70 बोला था उससे भी ज्यादा है, 77% तक जो उसकी जमा पूंजी है, जो उसके एसेट्स हैं, वो कहां पर इन्वेस्ट होते हैं? रियल एस्टेट में, ठीक है। It is the single largest investment of an individual in his life time. पूरे जीवन भर में जो सबसे बड़ी हमारी जमा पूंजी या हमारा सबसे बड़ा निवेश होता है वो रियल एस्टेट सेक्टर में होता है, ठीक है। अब इसी वजह से क्या था कि ऐसा नहीं है कि पहले एक्ट हुआ नहीं करता था, ठीक है। देखो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 का होता था, राइट, एंड इसमें कोशिश की जाती थी कि अगर ऐसे धोखाधड़ी के मामले आते हैं रियल एस्टेट सेक्टर में तो ऐसे डेवलपर्स को या प्रमोटर्स को या बिल्डर्स को उनके साथ जस्टिस हो, उनको उनके ऊपर ट्रायल चले, लेकिन इसमें ये इनएडिक्वेट था, ठीक है। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट में रियल एस्टेट सेक्टर की पर्टिकुलर निटिग्रिटीज या पर्टिकुलर जो आ, पेचीदा चीजें होती हैं वो इंक्लूडेड नहीं थी, ठीक है। रियल एस्टेट सेक्टर में डेवलपर्स की भी हम पूरी तरह से उनकी भी सुननी पड़ेगी, उनको भी ऐसा नहीं कर सकते कि रेगुलेशन के नाम पर उनका इतना गला घोट दिया कि ऐसे प्रोजेक्ट्स ही बनने बंद हो गए, ठीक है। क्योंकि आप जानते हैं कि this is a capital intensive sector. एक बिल्डिंग, एक कॉलोनी, एक सोसाइटी को डेवलप करने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए होता है। तो जब वो डेवलपमेंट शुरू होती है, बिल्डर अपना पैसा लगाता है, उसको देखकर लोगों में ट्रस्ट जनरेट होता है, लोग फिर अपना पैसा लगाते हैं और उस पैसे का भी इस्तेमाल उस सोसाइटी की डेवलपमेंट में होता है। अगर हम ज़्यादा ही शिकंजा कस देंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, इसलिए एक डेडिकेटेड एक्ट इसको रेगुलेट करने के लिए चाहिए था, ठीक है। इसमें कंज्यूमर्स, बिल्डर्स सभी के बेसिकली जितने अधिकार हैं, राइट, उन्हें प्रोटेक्ट किया जा रहा था। ग्रेटर अकाउंटेबिलिटी चाहिए थी, फ्रॉड्स और जो डिलेज होते हैं रियल एस्टेट में उनके ऊपर भी एक शिकंजा कसने की जरूरत थी, और बेसिकली जो भी प्रॉब्लम है ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, राइट। तो अब एक क्वेश्चन मैं देता हूं आपको सबसे पहले और फिर हम डिस्कस करेंगे the actual thing related to RERA, ठीक है। ये सारी चीजें न्यूज़पेपर में इतनी आएंगी, ठीक है, आर्टिकल में भी <laughs> इतनी मिलेंगी, बट द एक्चुअल चीज जिसके ऊपर आपसे पेपर में सवाल पूछा जाएगा वो ये क्वेश्चन है, ठीक है। दिस इज द क्वेश्चन जिसके आधार पर आपसे यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, इन फैक्ट्स के ऊपर पूछा जा सकता है। तो ये तीन स्टेटमेंट्स हैं, इनको रीड करो, इनका मैं आंसर अभी बता दूंगा, लेकिन इसको हम विशेष पूरा डेप्थ में विशेष रूप से डिस्कस भी करेंगे, ठीक है, इसको घबराना नहीं है देखकर। तीन स्टेटमेंट्स हैं। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि इस एक्ट के under promoter and buyer, promoter मतलब जो सोसाइटी या रियल एस्टेट प्रोजेक्ट को डेवलप करवाएगा, और जो बायर है जैसे आप और हम जैसे लोग जो उधर घर या फ्लैट खरीदेंगे, ठीक है, they are liable to pay an equal rate of interest in case of any default from either side. के मतलब अगर मैंने घर खरीदना है, मैंने लेट पेमेंट की तो मुझे भी इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अगर उसने पोजेशन लेट दी मुझे तो जितनी पेमेंट मैं कर चुका हूं और उसमें जो पोजेशन और मेरी पेमेंट के टाइम पर जो लैग आया उसका इंटरेस्ट उसे मुझे पे करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट कह रही है। सेकंड स्टेटमेंट कह रही है the act makes it compulsory, compulsory for a developer to deposit how much? 70%। ठीक है, 70% of the funds collected from the buyers in a separate escrow bank account. अब ये एस्क्रो क्या है और 70% क्या है? Manipur and Nagaland have not yet notified rules under RERA as on today. ठीक है, 16 अप्रैल 2024 के हिसाब से क्या गड़बड़ चल रही है। ठीक है, ये कि मणिपुर और नागालैंड में ये लागू नहीं हुए इसके रूल्स। ठीक है, अब इसका आंसर देखो मैं आप बता देता हूं। थर्ड स्टेटमेंट फॉल्स है क्योंकि सिर्फ नागालैंड ही इकलौती स्टेट है जिसने रूल्स को नोटिफाई नहीं किया। सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है और फर्स्ट स्टेटमेंट भी बिल्कुल ट्रू है, तो हमारी जो आंसर है वो है ऑप्शन बी। अब इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दूं कि अगर अभी तक आप मेरे सोशल मीडिया के साथ कनेक्ट नहीं हो रखे तो टेलीग्राम पर CSLIVE ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लेना। ठीक है, this is CSLIVE group and this is my Instagram handle, QR codes को स्कैन कर लीजिएगा एंड यहाँ पर मेरे साथ कनेक्टेड रहेंगे तो टाइम टू टाइम हमारी जो भी इंफॉर्मेशन एग्जाम से रिलेटेड होती है, कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट, वो आपको मिल जाएगा। इस सेशन के पीडीएफ्स भी इस टेलीग्राम चैनल पर आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। ठीक है, अब मेजर प्रोविजंस रेरा की समझते हैं ताकि आपको और क्लैरिटी मिले कि इस पर्टिकुलर टॉपिक से कैसा सवाल आएगा और चुटकियों में केक वॉक के जरिए आप उसको सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, इस एक्ट ने सबसे पहले ये प्रोवाइड किया है कि हर स्टेट में एक रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी होगी। ठीक है, तभी आपने पंजाब रेरा, हरियाणा रेरा, ठीक है, ये सारी टर्म्स भी सुनी होंगी, रेडियो पर बहुत सारी एड्स आपने पक्का सुनी होंगी। ठीक है, अब ये अथॉरिटीज जो बनेगी वो क्या करेंगी कि जितने प्रोजेक्ट्स उनकी स्टेट्स में चल रहे हैं उनका एक डेटाबेस तैयार किया जाएगा कि कौन कौन सा प्रोजेक्ट कौन डेवलप कर रहा है, कहां पे डेवलप कर रहा है, उसका कितना एरिया है एंड अदर सिमिलर डिटेल्स। ठीक है, इन डिटेल्स के डेटाबेस को मैनेज करने के साथ साथ उसे एक पब्लिक वेबसाइट के ऊपर पब्लिश किया जाएगा ताकि आम जनता उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड सभी पहलुओं को समझ सके, पढ़ सके अपना पैसा निवेश करने से पहले। ठीक है, ये चीज इसमें मौजूद रहेगी। इसी के साथ साथ कैसे डेवलपर्स को, प्रमोटर्स को और आम जनता को इन रूल्स को फॉलो करने के लिए या कॉम्प्लाई, फॉलो करवाना मतलब किसी से अगर हम बात मनवाते हैं ना अपनी, तो उसको कहते हैं कि उससे हम कॉम्प्लायंस करवा रहे हैं। ठीक है, we are making him comply with the rules, हम उसे नियम पालन करने के लिए परसुएड कर रहे हैं, नियम पालन करवा रहे हैं उससे, we are making him comply with the rules. तो कैसे लोगों से और सही तरीके से रूल कॉम्प्लायंस करवाई जा सकती है, उसकी सुझाव ये देती रहेगी। ठीक है, तो इसमें देखो जो डेटाबेस प्रोजेक्ट्स का मिलेगा, अब ऐसा नहीं है कि आपने अगर मान लो 100 गज की या 50 गज की अगर कोई प्रॉपर्टी बना रहे हो उसका भी कुछ डेटाबेस बनेगा, वो सिस्टम थोड़ा अलग रहता है। इस पर्टिकुलर एक्ट की जहां तक बात है तो उसमें कोई भी ऐसा बिल्डर जो एक कॉलोनी या सोसाइटी या फ्लैट्स कुछ ऐसे बना रहा है जिनका मिनिमम एरिया, ठीक है, मान लो एक कॉलोनी बन रही है उसमें प्लॉट साइज जो वो कॉलोनी के कट रहे हैं उसमें मिनिमम 500 स्क्वायर मीटर का एरिया है, ठीक है, 500 स्क्वायर मीटर मिनिमम एरिया और 8 अपार्टमेंट्स की अगर कोई सोसाइटी बन रही है, मिनिमम इतना अगर है तो उसका डेटाबेस मतलब वो रेरा के अंडर आ जाएगा, ठीक है, वो रेरा के अंडर आ जाएगा, उसे खुद को रेगुलेटरी अथॉरिटीज के साथ रजिस्टर करवाना पड़ेगा, ठीक है, ये कंपलसरी है, राइट। अब इस तरह का जो भी बिल्डर ऐसी सोसाइटी या ऐसी एक छोटी सी कॉलोनी या लेन ऐसे डेवलप कर रहा है तो उसे क्या करना पड़ेगा कि जो भी उसने खरीदारों से पैसा लिया है, कि मान लो एक प्लॉट लेट से वो 50 लाख का बेच रहा था, ठीक है, 10 प्लॉट थे तो कितने हो गए, 5 करोड़ उसने ले लिए। अब इसका सत्तर प्रतिशत, सत्तर फीसदी हिस्सा उसे एक अलग से एक बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करना पड़ेगा, जिसको हम क्या कहते हैं, एस्क्रो अकाउंट, ठीक है। और 30% जो है वो उस प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट में यूज करता रहेगा एंड टाइम टू टाइम उस एस्क्रो अकाउंट में से कुछ पैसा यूटिलाइज होता रहेगा, but only for the development of that project. बहुत बार पास्ट में ऐसा हुआ था कि ये बिल्डर्स क्या करते थे, लोगों से पैसा ले लेते थे, तो बिल्डर के पास आ रही है मर्सिडीज, ठीक है, बीवी को बर्थडे पे मर्सिडीज बेंज गिफ्ट कर रहे हैं, और फिर प्रोजेक्ट डेवलप होता नहीं था और एकदम रफू चक्कर, ठीक है, और आम लोग कहाँ जाएं। और ये प्रोजेक्ट्स, इनमें से कई ऐसे प्रोजेक्ट्स भी थे जो अनधिकृत थे, ठीक है, अनरेगुलेटेड थे बेसिकली, तो बड़ी समस्या होती थी, ठीक है। तो 70% जो लोगों से पैसा लिया गया है उसको एस्क्रो अकाउंट्स में डाला जाएगा। What is this escrow account? Escrow account क्या है कि एक सेपरेट बैंक अकाउंट होता है जहां पर मनी डाला जाता है, पैसा बेसिकली डाला जाता है, और उधर से पैसा एक पर्टिकुलर एंटिटी, इस केस में जो बिल्डर है वो तभी ले पाएगा जब वो टर्म्स एंड कंडीशन सारी फुलफिल करेगा, यानी कि टाइमली जब लोगों को उनके घरों की चाबी मिल गई है, ठीक है, प्लस जो भी उसकी मेंटेनेंस को लेकर लाइबिलिटी रहती है बिल्डर की, जब वो पूरी हो जाएगी तब उसका जो पैसा है वो उसे वापस, वो उसको मिल जाएगा, ठीक है। इसमें से कुछ पैसा सिर्फ रियल एस्टेट के लिए तो यूज कर सकता है, लेकिन बाकी जो पैसा उसको मिलेगा वो तभी मिलेगा जब प्रॉपरली वो अपार्टमेंट्स या घर जो हैं लोगों को हैंड ओवर कर देगा, ठीक है। इसी के साथ साथ अगर कुछ स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम आती है, बहुत से बिल्डर ऐसे भी करते थे गुड़गांव में, यस गुड़गांव में there is a very famous locality जहां पर छठी मंजिल से लेकर दूसरी मंजिल तक एक के बाद एक के बाद ठा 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 पूरे फ्लोर्स गिर गए थे। कुछ दिन पहले ये न्यूज में भी चल रहा था, ठीक है। बहुत ज्यादा ऐसा आज की डेट में बहुत ज्यादा ऐसा इशू नहीं है, बट उसकी वजह से रेरा जरूर न्यूज में आ रहा है, तो ये हमें जरूर पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। अब बिल्डर्स क्या करते थे कि घटिया मटेरियल यूज करके सोसाइटी या कॉलोनी बना दी, ठीक है, और उसके बाद रिपेयर का काम या जो भी मेंटेनेंस का काम है ये वहां के रहने वाले लोग जाने। बहुत बार लोगों ने अपने सतहत्तर परसेंट अपनी सेविंग्स जमा की और उसके बाद मेंटेनेंस का, रिपेयर का खर्चा उनको नए घर में खर्च करना पड़ रहा है, ये भी बहुत पेनफुल चीज़ है।
तो इसमें अब इस रूल के हिसाब से क्या है कि जो डेवलपर है पाँच साल तक अगर पाँच साल तक अगर सोसाइटी के स्ट्रक्चर में उसके पूरे मतलब फंक्शनिंग में कोई भी दिक्कत आती है तो उसका रिपेयर की जिम्मेदारी इस डेवलपर की होगी, ठीक है, ये डेवलपर की जिम्मेदारी होगी, राइट। तो यहाँ पर क्या है कि अगर मान लो सड़क बनाई या पेवमेंट्स बनाई, टाइल धस गई, एक बारिश हुई सड़क खराब हो गई, तो ये डेवलपर उसको रिपेयर करके देगा, ठीक है। इसी के साथ साथ डिफॉल्ट करने पर प्रोविजन लगा रखी है और यहाँ पर यहाँ पर बेसिकली डेवलपर्स के इंटरेस्ट को भी प्रमोट किया है। ऐसा नहीं है कि हम डेवलपर्स के दुश्मन हैं, ठीक है, सरकार ने ये बताया कि हम डेवलपर्स के दुश्मन नहीं है, we want ease of doing business, लेकिन बिजनेस करना है तो तमीज से करो, नहीं तो ना करो, ठीक है। ये साफ साफ, ठीक है, माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी की यही फिलोसफी है कि हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस करवाना चाहते हैं, युवा पीढ़ी बिजनेस डेफिनेटली करे, उसके बारे में सोचे, लेकिन करना है तो तमीज से करो, नहीं तो दूर रहो, कुछ और करो, ठीक है। यहां पर इन्होंने कहा है कि देखो जिसने घर खरीदना है उसका भी, अगर घर खरीदना है, आपको चाबी टाइम पे मिल रही है, डेवलपर के ऊपर भी इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी डाली जा रही है, तो आपका भी तो उत्तरदायित्व बनता है ना कि आप टाइमली पेमेंट करें। तो अगर आप टाइमली पेमेंट नहीं करते, ठीक है, जो भी आपका शेयर बनता है, तो उसके ऊपर इंटरेस्ट आपके ऊपर भी डल सकता है। एंड रियल एस्टेट वाले ने, अगर बिल्डर ने क्या किया, आपसे पैसे ले लिए पूरे, एक डेट को कहा कि ये पोजीशन मिल जाएगी आपको, ठीक है, और उस डेट तक उसका अभी भी बिल्डिंग का प्रोसेस चल रहा है, तो जितनी उससे आगे जितना डिले वो करेगा, जितना डिले वहां पर होगा, उसका इंटरेस्ट उसे पे करना पड़ेगा, ठीक है, ब्याज लगेगा उस पर, ठीक है जी। तो ये पूरा का पूरा यहाँ पर मेजर प्रोविजन है। इसी के साथ साथ जो एडवांस पेमेंट होती है, बड़ी बार बिल्डर्स क्या करते थे, एडवांस पेमेंट बहुत बड़े अमाउंट में ले लेते थे कि ऑलमोस्ट आधी से ज्यादा घर की जो कीमत है वो एडवांस पेमेंट में ले ली, ठीक है। अब यहाँ पर क्या कर दिया है कि जो कॉस्ट ऑफ प्लॉट है या जो भी आपके अपार्टमेंट की कॉस्ट है, उससे टेन परसेंट से ज्यादा, टेन परसेंट से ज्यादा आप एडवांस पेमेंट एक बायर से नहीं ले सकते, ठीक है। एप्लीकेशन फी की फॉर्म के नाम पर या किसी और चीज के नाम पर जब तक एग्रीमेंट नहीं बनी तब तक टेन परसेंट से ज्यादा नहीं लिया जा सकता पैसा, ठीक है। स्टैंडर्ड प्रैक्टिस जो बेसिकली गुड़गांव और दिल्ली साइड में है बाय बिल्डर्स, वो ये रहती है कि एग्रीमेंट से पहले टेन परसेंट पैसा लेते हैं वो, और एग्रीमेंट होने के बाद टेन परसेंट और आपसे ले लेते हैं, ठीक है, और रिमेनिंग एट्टी परसेंट आपको देना होता है पोजेशन के टाइम पर, ठीक है। और पोजेशन की एक फिक्स डेट होती है, अगर उस फिक्स डेट पे वो नहीं मिलता तो फिर बिल्डर को, ठीक है, वो आपको कंपनसेट करेगा उसके लिए, राइट। इसी के साथ साथ यहाँ पर ना एक बड़ी इंपॉर्टेंट एक डेफिनेशन है, right, carpet area, built up area and super built up area. पहले ये समझ लेते हैं, ठीक है, इन इमेजेस के माध्यम से समझ लेते हैं that what are these things. देखो आपको ये इमेज पीछे नजर आ रही है, ठीक है, you are able to see this image. तो ये देखो, ये फ्लैट है, ठीक है, ये फ्लैट है, अपार्टमेंट है, और ये फ्लोर प्लानिंग है आपके फ्लोर की, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि एक कॉरिडोर भी तो चाहिए जहां पर चल के आप अपने घर के मेन एंट्रेंस में जाएंगे, ठीक है, फिर वहां पर लिफ्ट भी हो सकती है, फिर स्टेयर्स भी हो सकती है। तो जो आपको रहने के लिए जगह मिली है विच इज़ यूजेबल जगह, ठीक है, तो वो जगह क्या है ये कि आपके रूम्स, बालकनी, ठीक है, जो ड्राइंग कम डाइनिंग, ये सारी चीजें, दिस इज योर यूजेबल जगह। अगर इस यूजेबल जगह में हम दीवारों की मोटाई को भी जोड़ दें, क्योंकि दीवार भी तो जगह घेरेंगी ना भाई, और पूरे के पूरे फ्लैट में अगर दीवार की मोटाई को जोड़ दोगे तो कुछ स्क्वायर फीट ऐड हो जाता है अच्छा खासा, ठीक है। तो ये इसमें दीवारों की मोटाई को जब हम जोड़ देते हैं तो इसको कहते हैं बिल्टअप एरिया, ठीक है, कि ये कारपेट एरिया है कि जो यूजेबल है आपके लिए, इसमें आप अपनी washing machine, dining table, sofa जो भी रखना रख सकते हो, ठीक है। अब जहाँ दीवारें बनी है वहाँ थोड़ी ना रखोगे सोफा, वहाँ पर दीवार के बीच में थोड़ी ना जा सकता है, ठीक है। तो इसको बिल्टअप एरिया कहते हैं कि जो बेसिकली दीवार का पोर्शन ऐड कर देते हैं। इसके बाद जो एक्स्ट्रा प्रोविजन होती है एक स्मूथ फंक्शनिंग के लिए, जिसमें कॉरिडोर, लिफ्ट लॉबी, स्टेयर्स, ये सब चीजें आ जाती हैं, इसको कहते हैं सुपर बिल्टअप एरिया। अब यहाँ पर रेरा के अंडर ये कह दिया गया है कि जो net usable floor area flat का है, यानी कि कारपेट एरिया, ठीक है, ये कारपेट एरिया के लिए ही एक बायर से चार्ज किया जाएगा कि मान लो किसी जगह पर दस हजार रुपए गज का रेट चल रहा है, ठीक है, और सौ स्क्वायर फीट का कारपेट एरिया है, एक सौ दस स्क्वायर फीट का built up area and let's say एक सौ पचास स्क्वायर फीट का सुपर बिल्टअप एरिया। तो पहले कुछ डेवलपर्स क्या करते थे, एक सौ पचास स्क्वायर फीट के हिसाब से चार्ज कर लेते थे, लेकिन अब रेरा ने कह दिया कि नहीं, तमीज से करो भाई, पूरा अच्छे से कारपेट एरिया पे सिर्फ चार्ज लेना बनता है, ठीक है। तो this is actually in favour right of the people. अब this particular information, this is based on PIB. Parliament में एक क्वेश्चन पूछा गया था, उस क्वेश्चन के जवाब में honourable minister of housing and urban affairs उन्होंने जवाब दिया था कि जो रूल्स हैं related to real estate regulatory authority, right, they have been notified in all states and union territories except Nagaland. अभी तक नागालैंड ने ये इसमें uh, कोई कार्रवाई नहीं की है, ठीक है। 32 स्टेट्स और यूटीज ने रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी इसको भी सेटअप कर दिया है एंड 28 स्टेट्स एंड यूटीज हैं, they have setup real estate appellate tribunal as well, ठीक है। अपैलेट ट्रिब्यूनल में क्या होता है कि जहाँ पर अगर कोई आपको दिक्कत है, समस्या है बायर से, तो वहाँ पर आप अर्जी दायर कर सकते हैं, ठीक है। तो अब मेरे ख्याल से आपको इस क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली, ठीक है। Try to see this question again, एक बार फिर से इन स्टेटमेंट्स को देखते हैं। स्टेटमेंट वन कह रही है that under this act promoter और बायर दोनों लायबल होंगे to pay an equal rate of interest in case of any default from either side. बिल्कुल ट्रू है, first statement is true. Second, act make act makes it compulsory for developer to deposit 70% of the funds collected from buyer in a separate bank account, ठीक है, कॉल्ड एज एस्क्रो अकाउंट। ये बिल्कुल ट्रू है, ठीक है। पहली स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है, दूसरी भी ट्रू है। थर्ड जैसा ने हमने देख लिया कि थर्ड जो है, third statement it is false, ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट इज फॉल्स, बाकी दोनों स्टेटमेंट्स यहाँ पर ट्रू हैं। एक ये क्वेश्चन करो, ठीक है, यहाँ पर अगेन आपके सामने चार ऑप्शंस दी गई हैं। एस्क्रो अकाउंट को बेस्ट कौन डिफाइन कर रहे हैं? पहली ऑप्शन देखो क्या कह रही है, पहली ऑप्शन कह रही है a bank account held by a foreign bank with a domestic bank, let's call that domestic bank SBI, let's call a foreign bank, let's say अपना एक अकाउंट मेंटेन करता है और उस अकाउंट को वो पाउंड स्टर्लिंग में बेसिकली मैनेज कर रहा है, उनकी करेंसी में मैनेज कर रहा है, उसे हम क्या कहेंगे, नॉस्ट्रो अकाउंट, ठीक है।
उसे कहेंगे नॉस्ट्रो अकाउंट। यहाँ पर सी ऑप्शन को देखो, सी ऑप्शन कह रही है separate bank account to hold money which belongs to others and with the money parked will be released only under fulfilment of certain conditions of contract. This is true, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसमें बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, ठीक है। अगली न्यूज पर चलते हैं अब, ठीक है। आज के दिन कोई प्रमोशन नहीं, कुछ नहीं भाई, सबको पता है कि studyiq का कोई भी कोर्स आपने लेना होता है तो उसमें मिनिमम प्राइस पर अगर आपने लेना है तो CSLIVE कोड का इस्तेमाल करने से वो मिल जाता है, ठीक है। तो आज मैं प्रमोशन में ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करने वाला। It's important that we cover these issue because इस पर हंड्रेड परसेंट सवाल यूपीएससी 2024 में आने वाला है, ठीक है। तो इसको कर लेते हैं और ये अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर लीजिएगा जो सेम पेपर दे रहे हैं, ठीक है। ज्ञान बांटने से बढ़ता हो सकता है तीन चार चीज़ें वो भी आपको बता दे, ठीक है। तो कम्युनिटी एक बना कर रखनी है आपने भी अपनी, कभी ये नहीं सोचना कि वो तो मेरा कॉम्पिटिटर है उसको मैं अच्छी चीज़ क्यों ना बताऊं। भाई आप गुडविल जब किसी की अटेन करते हो ना तो बदले में आपको भी उसका रिटर्न मिलता है, ठीक है। आपका फ्रेंड भी आपको कुछ अच्छी चीज़ें बता सकता है, राइट। तो ये उनके साथ भी शेयर करना अगर आपका भी कोई नोन 2024 की यूपीएससी की प्रीलिम्स की तैयारी कर रहा है। अब यहाँ पर देखो जी एस थ्री एनवायरमेंट के साथ और जी एस थ्री में ही साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ, ये बेसिकली दो कंपोनेंट्स के साथ ये पर्टिकुलर मुद्दा डील करता है। हम क्या कर रहे हैं, हम 210 आर्टिफिशियल रीफ, ठीक है, जैसे आपने सुना ना great barrier reef, coral reef, ठीक है, तो आर्टिफिशियल रीफ हम इंस्टॉल कर रहे हैं मुंबई में मौजूद वॉरली कोलीवाड़ा में, ठीक है, वॉरली के स्थित वॉरली के कोलीवाड़ा में हम ये आर्टिफिशियल रीफ एस्टैब्लिश कर रहे हैं। इन रीफ्स को एस्टैब्लिश करने के लिए हम एक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे जिसे कहते हैं बायो रॉक टेक्नोलॉजी। और इसमें क्या करेंगे कि इसे जो फ्रेश वाटर या सॉल्ट वाटर का जो बेस होता है जिसे सी बेड भी कहते हैं, वहां पर इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल से, ठीक है, हम बिजली ऊर्जा या इलेक्ट्रिक एनर्जी का इस्तेमाल करके वहां पे कैल्शियम कार्बोनेट की एक लेयर बनाएंगे। उस कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर के ऊपर कोरल पॉलिप्स और बाकी सारे जो जीव जंतु हैं अंडर वाटर रहने वाले वो अट्रैक्ट हो जाएंगे, जिससे कि रीफ्स को रिजुविनेट किया जा सकता है, ठीक है। और रीफ्स क्या होता है इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अपने बेसिक्स को जरा स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, ब्रश अप कर लीजिए। ज्योग्राफी का बेसिक पार्ट बनता है, what are coral reefs, what are reefs, ठीक है, ये सारी चीजें आपको वहां से पढ़नी है बेसिकली, ठीक है, तभी current affairs बेटर समझ आ पाएंगे आपको, ठीक है। बायोरॉक टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, ठीक है, ये टेक्नोलॉजी को इन्वेंट किया था वुल्फ हिलबर्ट्स ने, ठीक है, वुल्फ हिलबर्ट्स नाम के साइंटिस्ट हैं, उन्होंने इस टेक्नोलॉजी को इन्वेंट किया था। और इसमें करते क्या है कि एक लो इलेक्ट्रिक करंट, ठीक है, ऑब्वियसली समुद्र में इतना हाई इलेक्ट्रिक करंट अगर पास करोगे तो नमक वाला पानी होता है, फिर तो करंट लगेगा ना सबको, जिस जिसका पैर या हाथ पैर या जीव जंतुओं को करंट लगना शुरू हो जाएगा, तो वो नहीं करना। लो इलेक्ट्रिक करंट पास करना है पानी के जरिए थ्रू इलेक्ट्रोड्स जो कि स्टील सरफेस के पास पड़े होंगे, ठीक है, स्टील सरफेस के पास इलेक्ट्रोड्स हैं, ठीक है, तो इधर से हम इलेक्ट्रिक करंट को पास करते हैं, राइट। अब इस इलेक्ट्रिक करंट के पास होने से क्या होता है कि आपको पता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट भी जब मूव करता है, जब इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हैं तो they create an magnetic field around them, ठीक है, जैसे सोलेनॉइड, ठीक है, इसको पता है ना, दसवीं पास तो हैं सब जने यहाँ पे, इसे कहते हैं सोलेनॉइड, ठीक है। सोलेनॉइड में क्या है कि जब सोलेनॉइड में से इलेक्ट्रिक करंट पास होता है, मिनरल्स एक जगह पर अट्रैक्ट होना शुरू हो गए हैं, तो ये कैल्शियम कार्बोनेट की, ये देखो कैल्शियम कार्बोनेट की एक लेयर बननी स्टार्ट हो जाएगी। जब ये कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर बननी स्टार्ट होगी तो this will act like an artificial coral reef, और इसके ऊपर कोरल पॉलिप्स और कई सारे ऐसे जीव जंतु अट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। एल्गी, बार्निकल्स, कोरल्स, ओएस्टर्स, ये सब यहाँ पर आना शुरू हो जाएंगे, जिससे कि हम मरीन इकोसिस्टम को रिजुविनेट कर सकते हैं, ठीक है। अब ऐसे सिस्टम में जहां पर एल्गी है, बार्निकल्स हैं, कोरल्स हैं, ओएस्टर्स हैं, यहाँ पर मछलियां भी खाना ढूंढने के लिए ज्यादा आएंगी, ठीक है। तो अच्छा हैबिटेट बन जाएगा यहाँ पर फिश के लिए। कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर ज्यादा एब्जॉर्प्शन होगी फिर, ठीक है, वो भी एक बेनिफिट रहता है। और जहां पर ज़्यादा फिश हैं, जहां पर ज़्यादा मछलियां हैं, वहीं ज़्यादा मछुआरे भी हैं, तो लोकल फिशरमैन को काफ़ी बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है। तो हम 210 रीफ यूनिट्स को रिसाइकल्ड कंक्रीट और स्टील का इस्तेमाल करके बेसिकली डेवलप कर रहे हैं। 500 मीटर शोर से 500 मीटर बाहर की तरफ, शोर से, बीच से 500 मीटर समुद्र की तरफ हम इसे डेवलप करेंगे, ठीक है। इसमें वो पूरा का पूरा सिस्टम को, ठीक है, ये ऐसा नहीं कि अभी स्विच ऑन किया और एकदम से सारा प्रोसेस बनना शुरू हो गया, no, it is going to be a slow process, क्योंकि लो इलेक्ट्रिक करंट है यहाँ पर। तीन महीने के अंदर अंदर हमारी वो कार्बन, कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर बनेगी, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे उस कैल्शियम कार्बोनेट की लेयर के ऊपर ये पॉलिप्स, ऑयस्टर्स और मछलियां वहां आना स्टार्ट कर देंगी और रिजुविनेशन उस पूरे इकोसिस्टम की होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज यहां पर हमने बेसिकली कवर कर ली। चलो क्वेश्चन देखते हैं कि क्या आ सकता है आपको। क्वेश्चन में तीनों स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ो। स्टेटमेंट वन आपको कह रही है, बेसिकली ये क्वेश्चन बायोरॉक टेक्नोलॉजी के संदर्भ में है। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि it was invented by Peter Higgs. It was invented by Peter Higgs. Peter Higgs ने किया था? No, Peter Higgs was associated with Higgs boson. भाई उसने हिग्स बोसॉन दिया था। अब पीटर हिग्स न्यूज में चल रहा है तो इसका मतलब हर न्यूज में आने वाली टेक्नोलॉजी उसी ने दी है? नो। यूपीएससी आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करेगी, बट आपने कंफ्यूज होना नहीं है, ठीक है। पहली स्टेटमेंट गलत है यहाँ पे। दूसरी स्टेटमेंट कह रही है कि in this technology a low electric current is pass through the water using electrodes placed near a steel structure. This is absolutely true. Low electric current pass होता है, मैग्नेटिक फील्ड बनता है। इसको यार सीधा ऐसे याद रखो, ठीक है, जिनको ज्यादा समझ नहीं आना ना, इंजीनियर नहीं बनना यहाँ पर, थोड़ी सी क्रैमिंग कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैं कैसे समझाऊं, लेट्स से दिस इज, ठीक है, ये इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड है, ठीक है। यहाँ पर इलेक्ट्रोड के पास जब यहाँ पर करंट घूम रहा है तो ये क्या बन गया, एक मैग्नेटिक फील्ड। इस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से क्या होगा कि पानी के अंदर काफी सारे आयंस और मिनरल्स मौजूद होते हैं, ठीक है। तो जैसे कैल्शियम कार्बोनेट भी है ना, C A C O three, right, तो वो भी क्या है कि वो चार्ज पार्टिकल्स उसमें होते हैं और उनका अपना भी एक मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो इससे क्या होगा कि वो जो मिनरल्स हैं वो इसकी तरफ अट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे due to magnetic forces, right. तो एक सतह बन जाएगी कैल्शियम कार्बोनेट की और उसी सतह के पीछे पीछे बहुत सारे जीव जंतु आते हैं, ठीक है, तो वो भी इधर आना स्टार्ट हो जाएंगे to consume their food, right. तो सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट कह रही है कि this method can be used to rejuvenate depleted corals. Yes, It can be used, और वही कर रहे हैं हम, ठीक है, वही कर रहे हैं। तो पहली स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, पहली स्टेटमेंट गलत है, पीटर हिग्स ने नहीं, ये वुल्फ हॉलविट्स, ठीक है, क्या नाम था अंकल का, Wolf Hilbert, sorry not Wolf Horwitz, Wolf Hilbertz, इन्होंने इसको इन्वेंट किया था बायोटेक्नोलॉजी को, राइट। तो पीटर हिग्स का कोई लेना देना नहीं है, बी ऑप्शन करेक्ट है। अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा वेनमस जेलीफिश से डील करते हैं। वेनमस जेलीफिश क्या है कि ये बेसिकली आंध्र प्रदेश के पास जगह है विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम में वेनमस का मतलब होता है जहरीली, तो ये जहरीली जेलीफिश का एकदम से बहुत सारी तादाद में इसका जन्म यहाँ पर हो रहा है, ठीक है, विशाखापट्टनम कोस्ट में, ठीक है। इसका जो साइंटिफिक नेम है it is called as Pelagia noctiluca, बड़ा प्यारा नाम है पेलेगिया नॉक्टिलुका, ठीक है। एलॉन मस्क का अगला बच्चा जो होगा मे, मेरे हिसाब से हो सकता है वो ये नाम रख दे उनका, ठीक है, जिस हिसाब से वो नाम देते हैं अपने बच्चों को, ठीक है। I won't be surprised if he names his daughter Pelagia noctiluca, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं वो, एलॉन मस्क है, कुछ भी कर सकता है वो, राइट। अब पेलेगिया नॉक्टिलुका जो है इनको मॉव स्टिंगर भी कहा जाता है। स्टिंगर मतलब, स्टिंगर का मतलब बेसिकली होता है डंक मारने वाले जीव जंतु, ठीक है, और मॉव स्टिंगर ये इसको नाम बेसिकली एक दिया गया है। इसको पर्पल स्ट्राइप्ड जेलीफिश भी कहा जाता है। इसकी शक्ल देखकर <laughs> इट्स ऑब्वियस कि इसको पर्पल स्ट्राइप्ड जेलीफिश क्यों कहा जाता है। और अगर ये डंक मार ले तो इतना पेनफुल डंक होता है, इतना पेनफुल डंक होता है कि वो आपको पॉटियां लगा सकता है, ठीक है। डायरिया मीन्स पॉटियां लग जाना, ठीक है, बहुत पतली पतली पॉटियां आ सकती हैं आपको, बहुत ज़्यादा पेन हो सकती है, ठीक है, इतनी पेन हो सकती है कि या तो पॉटी आएगी या फिर वॉमिटिंग हो जाएगी, ठीक है, ये दो चीज़ें हो सकती हैं। और इसी के साथ साथ you might go into an anaphylactic shock. Anaphylactic shock क्या होता है? एलर्जिक रिएक्शन जब हो जाता है ना, इंसान तिलमिलाना शुरू कर जाता है, ठीक है। तो ये बेसिकली यहाँ पर चीज़ रहती है, ठीक है। And it can be life threatening, ऐसा नहीं है कि पतली पॉटियाँ ही सिर्फ आएंगी, उसको अच्छे से क्लीन कर लोगे तो सब ठीक है। No, it can be life threatening man. Anaphylactic shock जो है वो ज़्यादा सिवियर अगर हो गया तो वहाँ से बचना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, ठीक है। अब इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं ताकि अगर प्रीलिम्स में कोई सवाल आए तो हम उस सवाल को प्रॉपरली टैकल कर सकें, ठीक है। तो पर्पल कलर की ट्रांसलूसेंट स्पीशीज है, ठीक है, फ्लोटिंग बैलून की तरह लगती है पानी में। पता है कि पानी में ऐसे दिखेगी ना आपको, आपको लगेगा कि कुछ गुब्बारा सा उड़ रहा है वहां पर, ठीक है। और एक ना अट्रैक्शन भी होती है इसकी, गुब्बारा दिखेगा और दिखेगा कि गुब्बारे के अंदर थोड़ी लाइट जग रही है। क्यों? क्योंकि ये एक चीज शो करती है, इसकी एक प्रॉपर्टी है बायोल्यूमिनेसेंट, ठीक है। बायोल्यूमिनेसेंस जो होती है it is basically the ability of an organism to produce light in the dark, जैसे जुगनू भी कर सकते हैं ये, ठीक है। तो समुद्र के अंदर ये फ्लोटिंग बलून की तरह टिमटिमाती एक चीज दिखेगी। अब आप बड़े प्यार से ज़्यादा टिमटिमाती चीज में अपना हाथ डालने की कोशिश करोगे तो भाई उसका हश्र अच्छा नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें मिलती कहाँ पे ये? पूरी दुनिया में बहुत इजीली मिलती है, ऐसा नहीं कि थ्रेटन है या मिलेगी नहीं, ठीक है। ट्रॉपिकल वाटर्स, ठीक है, ट्रॉपिकल वाटर्स क्या हैं? 23.5 degree north and south latitudes के बीच में ट्रॉपिकल वाटर्स हैं, वहां पर ऑल ओवर द वर्ल्ड ये बड़े आराम से मिल जाएगी, ठीक है। इसके बाद इसमें क्या है कि यूजुअली जो स्टिंगर्स होते हैं ना उनके टेंटिकल्स, ठीक है, ये टेंटिकल्स ये जो आपको नजर आ रहे हैं, ठीक है, इस तरह के you know इसके ये चीज़, ठीक है, these are called tentacles, right. तो इन टेंटिकल्स के ऊपर यूजुअली काटने वाले कुछ स्टिंगर्स लगे होते हैं यूजुअली प्राणियों में, लेकिन इसके पास बेल, इसके बेल के ऊपर भी ये काटने वाली चीजें लगी हुई हैं जिससे ये अपना वेनम आपकी बॉडी में रिलीज कर सकती है, ठीक है। यू कैन सी दिस, इसका बेल देखो, बेल में ये डॉटेड डॉटेड चीजें दिख रही है ना, तो ये चीज अगर टच हो गई आपकी स्किन के साथ, पकड़ के छप करके अपना जहर आपकी बॉडी में रिलीज कर सकती है, ठीक है। सो ये बेल पर भी है। This is something unique to this particular organism. Bioluminescence के बारे में मैंने बता दिया। और इसमें क्या हुआ है कि जो अभी विशाखापट्टनम में हमने एक ब्लूम देखा है, इसके पीछे रीजन है कि ओशन टेम्परेचर के बढ़ने से इनके रिप्रोडक्शन रेट बढ़ गए हैं, ठीक है। रिप्रोडक्शन में इनके लिए कंडीशंस काफ़ी ईजी मिल गई हैं, राइट। और एकदम से छोटे से टाइम स्पैन में बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन हो गई है और इस वजह से हम ये ब्लूम देख रहे हैं। अब क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन के थ्रू मैं एक और एडिशनल फैक्ट आपको बताऊंगा। इस क्वेश्चन को देख लो एंड करेक्ट आंसर को आंसर करने की कोशिश करो, ठीक है। पहली स्टेटमेंट पेलेगिया नॉक्टिलुका के बारे में, ठीक है, पेलेगिया नॉक्टिलुका के बारे में पहली स्टेटमेंट ये कह रहे हैं it is a venomous jellyfish found only near Visakhapatnam coast, क्या मतलब विशाखापट्टनम कोस्ट के आसपास और कहीं नहीं मिलेगी, ठीक है। ये स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जेलीफिश नहीं है, तो एलन मस्क की बेटी का नाम है, मजाक कर रहा हूँ, ठीक है। <laughs> ये इनकरेक्ट है, but that's not the reason. Incorrect इसलिए है क्योंकि विशाखापट्टनम नहीं, पूरी दुनिया में ट्रॉपिकल वाटर्स कहीं पर भी होंगे या वहां पर आराम से मिल जाएगी, ठीक है। जो ब्लूम अभी रिसेंटली आया है, ये कह रहा है कि ये फिशिंग इंडस्ट्री के लिए काफी अच्छा है। एक्चुअली नो, फिशिंग इंडस्ट्री के लिए this bloom is not good. क्यों? क्योंकि ये जिस जगह पर ब्लूम या एबनॉर्मली हाई पॉपुलेशन जेलीफिश की होगी, वहां दूसरी मछलियों की पॉपुलेशन रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। और जेलीफिश का कुछ ऐसा सच कंज्यूमेबल वैल्यू है नहीं, कुछ लोग इसको भी खा जाएंगे, चाइना वाइना में चलता होगा ये भी, बट इसकी कुछ खास कमर्शियल वैल्यू है नहीं, ठीक है। तो it's actually not good for fishing industry. Ocean temperature के बढ़ने से जो पेलेगिया नॉक्टिलुका है, इसकी पॉपुलेशन में एडवर्स इफेक्ट आया है। एडवर्स का मतलब होता है कि पॉपुलेशन खराब हो गई है, रिड्यूस हो गई है। लेकिन हम देख रहे हैं कि राइज इन ओशन टेम्परेचर से एक्चुअली इसके लिए तो सूटेबल कंडीशंस बन रही हैं, जिससे कि इसमें इसकी रिप्रोडक्शन रेट बढ़ गए हैं और दूसरे एनिमल्स की रिप्रोडक्शन रेट को ये कम कर रहा है। क्यों? क्योंकि जो दूसरी छोटी मछलियां हैं उनके युवा होने से पहले ही उनको कंज्यूम कर लिया जाएगा, ठीक है। So this is the reason कि यहाँ पर ये थर्ड स्टेटमेंट गलत है, सेकंड भी गलत है एंड फर्स्ट भी गलत है, तो तीनों ही स्टेटमेंट्स गलत हैं। आंसर क्या बन गया? ऑप्शन डी, ठीक है। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आज हमने थोड़ा न्यूज़पेपर के बाहर निकलकर वेबसाइट को रेफर करते हुए इंपॉर्टेंट current affairs कवर किए हैं, ठीक है। और ये याद रखना यार, न्यूज़पेपर ना कुछ बाइबल नहीं है या कोई ग्रंथ या धार्मिक चीज नहीं है जो यूपीएससी ने नोटिफिकेशन में डाल रखा हो कि current affairs सिर्फ न्यूज़पेपर पे ही आएंगे, इसके बाहर तो मैं डालूंगा ही नहीं। नो, ये चीज़ें जो आपको मैंने कराई हैं इनके ऊपर सवाल आ सकते हैं और इसको रेफर करने के लिए yes I have referred Indian Express की website and along with that certain scientific website, ठीक है, कुछ विकीपीडिया को भी रेफर किया गया एंड पीआईबी पीआरएस को भी रेफर करता हूँ। जो real estate regulatory authority bill है उसको रेफर करने के लिए आई रेफर्ड पीआरएस, ठीक है, जहां पर बिल्स का पूरा ओरिजिनल फॉर्मेट मिल जाता है, तो उसमें से इंपॉर्टेंट चीज़ें एक्सट्रैक्ट करनी होती है हमें जो न्यूज़पेपर में नहीं आती, ठीक है, उसका सिर्फ रेफरेंस आएगा। तो उस तरह से आज हमने वो चीज़ें की हैं जिनका आपके अपकमिंग यूपीएससी प्रीलिम्स 2024 में 100% पूछे जाने की संभावना है। 100% सवाल इन तीनों चीज़ों पर देख लेना आएगा, ठीक है, और तब मुझे याद करोगे, राइट। सो कल भी हम कुछ इसी तरह के मुद्दों को डिस्कस करेंगे। एंड पीडीएफ्स डाउनलोड करने के लिए अगेन रिमाइंडिंग यू ऑल कि आपको एक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है। लेट मी शो यू, यहाँ ये वाला टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है, CSLIVE group, इसको आपको ज्वाइन करना है to get the PDFs of all these sessions. Do join this group and do follow me on.